Welcome everyone. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे about half wave dipole antenna. ठीक है, इसमें हम डिस्कस करेंगे half wave dipole antenna क्या होता है, क्या इसके एडवांटेजेस हैं, क्या इसके डिसएडवांटेजेस हैं, क्या इसके एप्लीकेशंस हैं। सब इस में डिस्कस करने से पहले, आप आगे वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और अब हम डिस्कस करते हैं half wave dipole antenna. Actually antenna एक ऐसा डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, वीआई वेव को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में और इलेक्ट्रोमैग्नेट मीन्स ईएम वेव को electrical power means VI power में चेंज करता है। ठीक है ना, मीन्स वीआई को ईएम वेव में, इलेक्ट्रिकल पावर को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को इलेक्ट्रिकल पावर में चेंज करता है। हम बात करते हैं half wave dipole की। Actually half wave dipole antenna consist of two identical conductive elements such as metal rods which are bilateral symmetrical. ठीक है, मीन्स क्या, इसका मतलब यह है कि ये एक ऐसा एंटीना होता है half wave dipole antenna जिसके पास दो कंडक्टिव इलेक्ट्रिकल्स होते हैं, एक ये है और एक ये है ना, दोनों के दोनों सिमेट्रिकल हैं एक दूसरे के। ठीक है ना, तो ये होता है आपका half wave dipole antenna. इसमें क्या होता है कि इसको half wave dipole क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसकी जो लेंथ है वो हाफ लेंथ वेव लेंथ की हाफ होती है, इसलिए इसको lambda by two means half wave length antenna बोलते हैं। एक्चुअली इस एंटीना को क्या करते हैं हम, सेंटर से फीड करते हैं, सेंटर से इसको फीड किया जाता है जहाँ पर इम्पीडेंस लोवेस्ट होता है। इसका जो एंटीना का सेंटर है यहाँ पर इसका इम्पीडेंस लोवेस्ट होता है और यहीं से इसको हम फीड किया जाता है। ठीक है, voltage and current levels vary along the length of the radiation section of the antenna. इसका जो वोल्टेज एंड करंट है वो इसके अलोंग वेरी करता है रेडिएशन सेक्शन के अकॉर्डिंग। ठीक है, for the dipole antenna that is an electrical half wavelength long, inductive and capacitive reactance cancel each other and the antenna become resonant. Means इसका जो लेंथ होती है half wave dipole होती है और इसमें जो इंडक्टिव और कैपेसिटिव कंपोनेंट्स होते हैं इम्पीडेंस के, वो एक दूसरे को कैंसिल कर लेते हैं, कर देते हैं और जो ये टोटल इसका इम्पीडेंस होता है वो एक तरह से प्योर रेजिस्टिव हो जाता है और अपना एंटीना एक रेजोनेंट एंटीना की तरह काम करता है। जैसे इसको एंटीना को यहाँ सेंटर से फीड किया जाता है, ठीक है, और इसमें क्या होता है कि जैसे फीड का मतलब ये होता है कि जैसे ही इसमें वोल्टेज और करंट का एक वी आई वेव, एक इलेक्ट्रिकल पावर वी आई फॉर्म में कन्वर्ट चेंज इसमें ट्रेवल करती है, और इसमें क्या होता है कि इस एंड पर आपका जो वोल्टेज है वो पॉजिटिव होगा और दूसरे एंड पर इसका वोल्टेज नेगेटिव होगा। ठीक है, तो इसका जो वी आई वेव एक तरह से वोल्टेज का जो कर्व होगा वो सेंटर में जीरो होगा, मिनिमम होगा। ठीक है, और इस तरह से ये वी का वेव बन जाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ इसमें क्या होगा कि जो करंट होगा, जहाँ पर कर, आपका वोल्टेज मैक्सिमम होगा वहाँ पर करंट आपका मिनिमम हो जाएगा, और जहाँ पर वोल्टेज नेगेटिव में जा रहा है वहाँ पे भी, मीन्स जहाँ पर नेगेटिव है जो पॉजिटिव, जहाँ पर वोल्टेज आपका ज़्यादा है, ठीक है, जैसे यहाँ वोल्टेज ज़्यादा है, यहाँ वोल्टेज ज़्यादा है, तो यहाँ पर आपको करंट मिनिमम हो जाएगा, और जहाँ पर करंट आपका मिनिमम है, वोल्टेज मिनिमम है, वहाँ पर करंट आपका मैक्सिमम हो जाएगा। तो इस तरह से जो करंट का वेव है वो आपका इसमें ऐसे सेव होगा। जो ग्रीन कलर में मैंने मैंने जो भी बनाया है तो ये आपका एक तरह से करंट डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा in the half wave dipole, और जो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन है वो आपका वी डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से इसमें वी और आई का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है। मीन्स जो half wave dipole antenna होगा आपका वो इस तरह से हो रहा है, ठीक है। और इसमें जैसे ये आपका जो ऊपर में होगा लैम्डा बाई फोर हो जाएगा, और नीचे की जो लेंथ होगी लैम्डा बाई फोर, मीन्स जो टोटल लेंथ है वो इसकी लैम्डा बाई टू होगी, ठीक है। तो that is called half wave dipole. तो जैसे हमने अभी डिस्कस किया था, तो इसका जो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन होगा इसके अंदर वो क्या होगा कि जो वोल्टेज आपका यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर वोल्टेज माइनस होगा, तो एक तरह से जो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन होगा सेंटर में जीरो हो जाएगा, वो जे हो जाएगा, ठीक है। और जो इसका करंट डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो क्या होगा कि सेंटर में तो आपका यहाँ पर, क्योंकि यहाँ से हमने इसको सेंटर से फीड किया है, तो इस और यहाँ पर वोल्टेज मैक्सिमम होगा, वहाँ पे आपका करंट मिनिमम हो जाएगा, ठीक है। मीन्स इसका करंट डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होगा। तो जो ऑरेंज कलर में है ये करंट डिस्ट्रीब्यूशन है, और येलो कलर में आपका एक वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन है। तो इस तरह से इसका वी आई कर्व या we I wave इसमें ट्रेवल करेगी, तो इस तरह से वर्क करेगा। और इसमें क्या होगा, जो इसका रेडिएशन पैटर्न होगा वो कुछ इस तरह से बनेगा। वो आपका सेंटर में फीड किया गया है तो सेंटर के अलोंग इसकी लोब बन जाएगी, ठीक है, एट की शेप में, ठीक है। तो ये इसका रेडिएशन पैटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका था इसकी वर्किंग और इसका रेडिएशन पैटर्न। रेडिएशन पैटर्न के अलावा इसके कुछ पैरामीटर्स जैसे डायरेक्टिविटी, डायरेक्टिविटी इसकी लगभग होती है टू पॉइंट वन डी बी, और उसका जो एस डब्ल्यू आर जो बैंडविड्थ होती है five percent of the design frequency होती है। पोलराइजेशन जो वर्टिकल भी होता है और हॉरिजॉन्टल भी होता है, और जो इसका सेल्फ इम्पीडेंस होता है लगभग फोर्टी टू एट्टी ओम होता है। इसमें कोई रिएक्टिव कंपोनेंट नहीं होता है। जैसे हमने भी डिस्कस किया था कि ये रेजोनेंट में वर्क करता है। इसकी जो कैपेसिटी इम्पीडेंस है और जो कैपेसिटी कैपेसिटी और इंडक्टिव दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर लेते हैं। इसी कुछ एप्लीकेशंस देख लेते हैं। एक्चुअली इसका जो यूज़ होता है वो as a setup top TV antenna में होता है, ठीक है। एफएम ब्रॉडकास्ट में इसका यूज़ होता है, शॉर्ट वेव एंटीना की तरह से डायपोल टॉवर में यूज़ होता है, इसका डायपोल एरे में इसका यूज़ होता है। अब इसके कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज देख लेते हैं।
इसके एडवांटेज देख लेते हैं। It receives the balance signal, तो ये जो सिग्नल रिसीव करता है वो बैलेंस्ड होता है, तो इसका एक बेनिफिट ये होता है। The two pole design the enables to receive the signal from variety of frequencies, मतलब डिफरेंट वेराइटीज़ की फ्रीक्वेंसीज को ये रिसीव कर लेता है। Most of the radiating signal is transmitted closer to the horizon so loss is less. इसमें क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो मोस्ट ऑफ द सिग्नल होते हैं वो होरिजन के क्लोजर ट्रांसमिट होते हैं, तो इसमें लॉसेस बहुत कम होता है, मीन्स इसमें लॉस बहुत कम होता है, तो इसका एक बेनिफिट ये होता है। If the it does not require an antenna tuner to work efficiently, इस, इसको कोई एंटीना ट्यूनर की ज़रूरत नहीं होती है, ट्यून करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ये उसके बिना भी एक इफिशिएंटली वर्क करता है। तो these are were the advantages of half wave dipole antenna. इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं, जैसे कि जो आउटडोर एंटीना होता है वो काफ़ी लार्ज होता है और वाइड होता है, उसके लिए काफ़ी स्पेस चाहिए होता है। तो this type of antenna is not used for the space communication, space communication में इसका हम यूज़ नहीं कर सकते। The installation of outdoor antenna is difficult, तो जो आउटडोर वैसे भी इस जो आउटडोर एंटीना होते हैं half wave dipole के, उनका इंस्टॉलेशन काफ़ी डिफिकल्ट होता है। तो ये था half wave dipole antenna के बारे में, ठीक है। फर्दर मोर वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.